नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज 3.2 का प्रश्न नंबर दो हम करने जा रहे हैं। एक सम बहुभुज, देखिए सम बहुभुज, बहुभुज मतलब बहुत भुजाओं वाला, सम मतलब जिसकी भुजाओं की लंबाई बराबर हो। तो एक सम बहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोणों का माप ज्ञात, बाह्य कोण का माप ज्ञात कीजिए जिसकी नौ भुजाएँ हों। तो बच्चों हमें पता है बाह्य कोणों का योग होता है 360 डिग्री। ये हमने इस एक्सरसाइज में पढ़ा है कि किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग होता है 360 डिग्री। तो बच्चों यदि उसकी नौ भुजाएँ हैं और सम बहुभुज है, इसका मतलब इसकी सारी भुजाएँ बराबर है। यदि सारी भुजाएँ बराबर हैं तो इसके सारे कोण भी बराबर होंगे। सभी कोण बराबर होंगे। इसका मतलब एक कोण का माप बराबर 360 डिग्री, इसको हम जितनी भुजाएँ हैं उसे भाग कर देंगे। भुजाएँ हैं नौ, तो देखिए 360 को 9 से भाग कर दीजिए, 9 से 360 कट जाएगा, 9 चौके 36 और पीछे है 0। इसका मतलब एक कोण का माप यानी प्रत्येक कोण का माप कितना आ गया है, 40 डिग्री आ गया है। तो हम यहाँ लिख देंगे प्रत्येक कोण का माप बराबर 40 डिग्री। तो आशा करता हूँ यह वीडियो, यह भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। कुछ भी नहीं है बच्चों, देखो बहुभुज के बाह्य कोणों का योग होता है 360 डिग्री, भुजाएँ हैं 9 तो 360 को 9 से भाग कर दिया, भुजाएँ होती 10 तो 360 को 10 से भाग कर देते, भुजाएँ होती 18 तो 360 को 18 से भाग करके प्रत्येक कोण का माप निकाल लेते। आशा करता हूं ये वीडियो आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।